नमस्कार, मेरा नाम hillol sarkar है। आज हम दिखाने वाला है, मान के चलिए आपका पास एक 3 phase motor है, वो मोटर में कितने का कैपेसिटर चाहिए 3 फेज का, वो हम दिखा रहे हैं करके। तो हम एक चीज़ पहले बता दे रहा हूँ आपको, मोटर का कैपेसिटर सिलेक्शन करने के लिए उसका आरपीएम भी उसके साथ रिलेशन है। मतलब जैसे तीन हज़ार आर पी एम, डेढ़ हज़ार आर पी एम, एक हज़ार आर पी एम, सात सौ पचास आर पी एम का मोटर होता है 3 फेज में। तो मोटर का साथ उसका कैपेसिटर भी वेरीफाई होता है। तो एक एक करके हम दिखा रहा हूँ, वो देखिए, ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगा। देखिए एक एक करके। मान के चलिए आपका पास फाइव एच पी का मोटर है, आपका पास 3 फेज फाइव एच पी का मोटर है, चार सौ पंद्रह और चार सौ चालीस कोई भी वोल्ट होता है, मान के चलिए चार सौ पंद्रह वोल्ट फाइव एच पी motor है। तो उसमें जब तीन हज़ार आर पी एम का जब मोटर होगा तो उसमें दो के बी आर का 3 फेज दो के बी आर का उसमें कैपेसिटर चाहिए। जब डेढ़ हज़ार आर पी एम होगा तब दो भी चाहिए, और एक हज़ार आर पी एम में दो के बी आर और सात सौ पचास आर पी एम में दो टू के बी आर. मतलब हमारा फाइव एच पी जो मोटर है उसमें टू के बी आर का हमारा 3 फेज कैपेसिटर लगाना पड़ेगा। तो एक एक करके वो सीरियल हम दिखा रहा हूँ चार्ट, एक एक करके आप देखिए। Seven point five H P motor में आपको दो के बी आर और डेढ़ हज़ार आर पी एम में दो के बी आर. देखिए या देखिए, या एक हज़ार आर पी एम में आपको तीन के बी आर चाहिए। मतलब ये आर पी एम का साथ आपको के बी आर भी वेरीफाई होगा। तो ये देखिए, ये सात सौ पचास में अभी फिर तीन आ गया। इसका मतलब क्या है, जो डेढ़ हज़ार में दो हो गया, सात सौ पचास में तीन के बी आर चाहिए। तो देखिए ये दस के दस एच पी मोटर है मान के चलिए आपका पास, तो उसमें तीन हज़ार आर पी एम में तीन के बी आर का उसमें कैपेसिटर चाहिए और टू के बी आर कैपेसिटर चाहिए उसमें डेढ़ हज़ार आर पी एम में तीन के बी आर, और एक ह-, एक हज़ार आर पी एम में उसमें चार के बी आर कैपेसिटर चाहिए। तो हमारा के बी आर बढ़ गया, मतलब आर पी एम घट गया तो के बी आर बढ़ गया। या देखिए, या आर पी एम घट गया तो के बी आर बढ़ गया। के बी आर कितना चाहिए, पाँच चाहिए। एक एक करके पूरा ऐसे होगा। हम्म, टू बीस, बीस, बीस एच पी का मोटर में उसमें तीन हज़ार आर पी एम जब होगा तो उसमें फाइव का के बी आर उसमें आपको कैपेसिटर चाहिए। तो इसमें डेढ़ हज़ार आर पी एम होगा तो सिक्स के बी आर कैपेसिटर चाहिए, सेवन का ऐसे होगा। एक एक करके लिस्ट पूरा सेम है, एक एक करके देख जाइए। इसका मतलब हम क्या बोल रहा है ये चार्ट से, आपको, आपको आरपीएम का साथ आपको आरपीएम घटेगा तो आपको के बी आर बढ़ेगा। तो ये, ये वीडियो फर्स्ट वीडियो है, हम दूसरा वीडियो हम दिखाऊंगा उसको के बी आर का केबल सिलेक्शन कैसे करना है, उसका फ्यूज कितना का चाहिए और बाकी कुछ दिखाऊंगा। तो एक एक करके पूरा मोटर में हम देख लिया है, सब सेम है। देखिए पचास, पचास आपका एच पी मोटर में आपको तीन हज़ार आर पी एम का, आपको तीन हज़ार आर पी एम में जब होगा मोटर का आर पी एम तो आप उसमें टेन के बी आर का एक कैपेसिटर लगाना चाहिए। तो उसमें डेढ़ हज़ार आर पी एम जब हो जाएगा तब उसमें बारह के बी आर का आर पी एम चाहिए। मतलब आरपीएम घट गया, केवीआर बढ़ गया। तो डेढ़ हज़ार में देखिए केवीआर बढ़ रहा है, एक हज़ार आरपीएम में आपको पंद्रह एम्पियर का एक केवीआर चाहिए और सात सौ पचास में अठारह। देखिए आरपीएम घट गया तो केवीआर बढ़ गया। इसका मतलब क्या है, ऐसे मान के चलिए पचास के जो देखा है वो सेम है, ऐसे ऐसे आपको करना पड़ेगा। ऐसे आरपीएम आपको बहुत रिलेटिव है इसके साथ, केवीआर के साथ। इसका मतलब हम लोग जब केबल सिलेक्शन करने के लिए जाऊंगा तब आरपीएम का ऊपर हम लोग को ध्यान देना जरूरी है। ये हो गया एक पार्ट और ये हो गया दूसरा। देखिए दूसरा देखिए ऐसे सेम है, जैसे एक हज़ार एच पी का सौ एच पी का मोटर है, उसमें तीन हज़ार आरपीएम का उसमें जब होगा तब बीस के बी आर का उसमें चाहिए। जब देखिए यह आरपीएम घट गया तो के बी आर बढ़ गया। फिर सौ सौ एच पी का मोटर में बाईस के बी आर का उसमें कैपेसिटर चाहिए। इसमें हज़ार आरपीएम में पच्चीस के बी आर का आपको कैपेसिटर चाहिए। इसमें सात सौ पचास आर पी एम में छब्बीस के बी आर का कैपेसिटर चाहिए। एक सौ पच्चीस एच पी मोटर में तीन हज़ार आर पी एम जब एक सौ मोटर का तीन हज़ार आर पी एम जब होगा तब उसमें तीस के बी आर का उसमें आपको कैपेसिटर लगाना पड़ेगा। उसमें देखिए आरपीएम घट गया तो आपको केवीआर जो है वो बढ़ गया है। तो इसका मतलब क्या है, आरपीएम आपको ध्यान देना पड़ेगा जब मेरा मोटर में कितना आरपीएम है, मोटर में आरपीएम कितना है उसी हिसाब से आपको आपको कैपेसिटर निकालना पड़ेगा। जब मेरा मोटर में कितना का कैपेसिटर चाहिए, आप ये चार्ट से पूरा निकल जाएगा। जो हमारा दो सौ एच पी का एक सौ पचास एच पी का कितना का चाहिए, ये चार्ट से पूरा निकल जाए। ऐसे करके आप लोग केबल सिलेक्शन करिए, कैपेसिटर सिलेक्शन करिएगा। तो हम एक एक करके आप दिखाया, ये पूरा आपको जो है ये हम पूरा दिखाया आपको कैपेसिटर सिलेक्शन कैसे करना है, आपको 3 phase motor में 3 फेज कैपेसिटर कैसे सिलेक्शन करना है वो हम एक एक करके पूरा दिखा दिया। नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएगा जो केबल सिलेक्शन कैसे करना है, कैपेसिटर का केबल सिलेक्शन कैसे करना है, और एक ये ये वन वन के बी आर का वन के बी आर मतलब कितना एम्पेयर होता है, कितना का वायर चाहिए, पूरा हम सेकेंड वीडियो में दिखाएगा। आज का वीडियो इतना ही है, आज का वीडियो इतना ही है। Thank you.